Ashok Leyland ने लॉन्च कर दी है भारत की पहली multi axle bus with front engine. जी हाँ दोस्तों, the wait is finally over. Garud 15M 2515 ये है मॉडल का नाम। आज तक भारत के अंदर मल्टी एक्सल बसेस की जब बात करते हैं तो सिर्फ आपको वॉल्वो की ही बसेस मिलती हैं। कुछ समय पहले तक स्कैनिया भी होती थी, लेकिन उनका प्रोडक्शन बंद हो गया है। तो वॉल्वो की ये आठ चक्का बस आती है, लेकिन डिफरेंस ये कि उसमें रियर इंजन होता है। यहाँ पे Ashok Leyland ने भारत की पहली फ्रंट इंजन वाली आठ चक्का बस इंट्रोड्यूस की है। इसमें पुशर एक्सेल लगा हुआ है, यानी जो चार चक्के वाला रियर एक्सेल होता था, जो ड्राइव एक्सेल होता है, उसके आगे एक सिंगल टायर वाला पुशर एक्सेल कंपनी ने लगाया है। इस गरुड़ 15M बस के अंदर काफ़ी सारे इंडस्ट्री फर्स्ट फीचर्स आपको मिलेंगे। पहली बात तो इसकी खासियत है छिहत्तर सौ पचास एम एम व्हील बेस के ऊपर दोस्तों पूरी 15 मीटर की आपको लेंथ मिलेगी, जिसमें आप 42 स्लीपर बर्थ बना सकते हैं या फिर 60 सीटर पुशबैक सीट्स के साथ आप एक बड़ी कोच बना सकते हैं। इंटरसिटी एप्लीकेशंस के लिए काफ़ी कारगर साबित होने वाली है। आपको गाड़ी की डिटेल्ड स्पेक्स बताएं उससे पहले अगर इंडस्ट्री पे नज़र डालें तो आज की डेट में जो वॉल्वो की मल्टी एक्सल बस है वो लगभग लगभग डेढ़ से पौने दो करोड़ रुपए की पड़ती है। और इससे नीचे वाले सेगमेंट की अगर बात करते हैं, जहां टाटा, Ashok Leyland, भारत बेंज एवं आयशर ऑपरेट करते हैं, यहाँ पे जो आज की डेट में एग्जिस्टिंग बसेज हैं, लगभग साढ़े तेरह मीटर वाली जो बसेज आती हैं, ये साठ, पैंसठ, सत्तर लाख रुपए इस रेंज में मोटा-मोटा चैसी प्लस बॉडी पड़ती है आपको। यानी 60 से 70 लाख रुपए में ये बस पूरी बन के तैयार होती है, जो कि साढ़े तेरह मीटर की होती है। वैसे कंपनी ने गरुड़ 15M की प्राइसेस अभी रिवील नहीं की हैं, लेकिन हमारा मानना है इससे थोड़ा सा ही ऊपर लगभग 70-75 लाख रुपए में ये आपको गाड़ी ऑन रोड हो जाएगी, जो कि एक 15 मीटर बस होगी। Now compare it with 1.5, 1.6, 1.7 crores, तो आपको एक अच्छा खासा ऑपरेटिंग इकोनॉमिक्स इस बस के अंदर नजर आएगा। अगर ये प्रोडक्ट क्लिक करता है तो धीरे-धीरे जो 12 मीटर वाली इंडस्ट्री साढ़े तेरह मीटर पे शिफ्ट हुई थी, वो साढ़े तेरह मीटर वाली इंडस्ट्री इमीडिएटली 15 मीटर पे शिफ्ट हो जाएगी, प्रोवाइडेड द प्रोडक्ट परफॉर्म्स। अब इस गाड़ी के अंदर है क्या? 4 cylinder वाला A series engine company ने दिया है, जो कि 248, 247 हॉर्स पावर की ताकत निकालेगा और 900 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालेगा। 6 स्पीड इसके अंदर आपको गियरबॉक्स मिल जाएगा। ये तो हुई ड्राइव लाइन की बात। मज़े की बात यह है कि इसके अंदर सेम टू सेम वॉल्वो की तरह आपको हर एक एक्सल के ऊपर एयर सस्पेंशन मिल जाएगा। जो इंडियन मैन्युफैक्चरर्स हैं वो जनरली आपको रियर एयर सस्पेंशन ही दिया करते हैं। हालांकि आजकल कुछ 12 मीटर, साढ़े तेरह मीटर में आपको फ्रंट एयर सस्पेंशन भी मिलने लग गया है, जैसे भारत बेंज की 1824 की बात करें तो, जो कि साढ़े तेरह मीटर की बस है। मास लेवल के ऊपर फुल एयर सस्पेंशन बसेस के अंदर इंडियन मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा नहीं दिया जाता। इस बस के अंदर आपको फुल एयर सस्पेंशन मिलेगा, 8 बेलोज वाला एयर सस्पेंशन मिलेगा।
तो सीटिंग कैपेसिटी बढ़ गई आपकी, स्लीपर बर्थ वाली कैपेसिटी बढ़ गई, पूरा एयर सस्पेंशन मिल गया। इस सेगमेंट का सबसे ज़्यादा जीवीडब्ल्यू इसके अंदर है, साढ़े बाईस टन का इसके अंदर आपको जीवीडब्ल्यू मिलेगा। टायर्स की बात करें तो सेम एज वॉल्वो, साढ़े बाईस इंच के इसके अंदर आपको टायर्स मिल जाएंगे। ब्रेकिंग की बात करते हैं तो इसके साथ में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स भी मिल जाएंगे। रिटार्डर जो कि ब्रेकिंग डिस्टेंस को कम करता है वो भी मिलेगा। तो ओवरऑल सेफ्टी के लिहाज से भी काफ़ी कारगर साबित होने वाली है। तो इसके अंदर आपको यूनिटाइज्ड बेयरिंग भी मिलेगा। जो यूनिटाइज्ड बेयरिंग होता है जो कि मेंटेनेंस नहीं मांगता काफ़ी लाख किलोमीटर्स तक, वो भी इसके अंदर आपको मिलने वाला है। फ्यूल टैंक की अगर बात करते हैं तो 375 लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा और 48 लीटर का इसके अंदर आपको डेफ टैंक मिल जाएगा। ओवरऑल अगर मैं देखता हूँ जो वॉल्वो सेगमेंट है और जो मास मार्केट वाला साढ़े तेरह मीटर वाला सेगमेंट है, उसके बीच में this is going to play a very crucial role in terms of upgrading the customers from साढ़े तेरह मीटर टू पंद्रह मीटर। कैसा प्रोडक्ट परफॉर्म करता है, क्योंकि चार cylinder इंजन है। मैं पर्सनली हैवी बसेस के अंदर, हैवी Trucks के अंदर छः cylinder इंजन का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि long term durability, long term reliability पे कहीं ना कहीं मैं पर्सनली मानता हूँ कि उसका फ़र्क पड़ता है। वैसे टाटा ने भी कई साल पहले एक multi-axle bus इंट्रोड्यूस की थी पैराडिसो के नाम से, वो हालांकि परफॉर्म नहीं हुई। तो मार्केट में हमें सिर्फ अगर प्रीमियम सेगमेंट की बात करते हैं तो वॉल्वो बसेस दिखी, स्कैनिया दिखी, मर्सिडीज़ बेंज दिखी। हालांकि मर्सिडीज़ बेंज बी एस सिक्स के अंदर आई ही नहीं, स्कैनिया का अब प्रोडक्शन बंद हो गया है, तो प्रीमियम सेगमेंट में ले दे के कुल वॉल्वो ही बची है वहाँ के। लेकिन जब ड्राइव लाइन की बात करते हैं तो कुछ अलग है। पहली चीज़ तो वो रियर इंजन बस है। सेकेंडली वो आपको साढ़े तीन सौ हॉर्स पावर सेगमेंट में मिलती है, उसमें लगा है एक बहुत ही बड़ा ग्यारह लीटर दस हज़ार आठ सौ सीसी वाला इंजन टू बी प्रिसाइज। वहाँ पे ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको मिल जाता है बारह स्पीड वाला। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल डायमेंशंस के तौर पे, कॉन्फ़िगरेशन के तौर पे गाड़ी सेम है, लेकिन ड्राइव लाइन में काफ़ी हद तक काफ़ी फ़र्क है। आपको क्या लगता है ये बस परफॉर्म करेगी या नहीं, और किस प्राइस पॉइंट पे कंपनी को इसको इंट्रोड्यूस करना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताएं। डिटेल्ड वीडियो बस के ऊपर आने वाला है। आज के लिए इतने दोस्तों।